जय हिंद मित्रों, इस वक्त हम खड़े हैं कोरबा जिले के उपनगरीय क्षेत्र बालको थाना क्षेत्र अंतर्गत यह भद्रापारा में है। यहाँ पर घरेलू हिंसा का एक मामला सामने आया है, जहाँ पर इस मामले को लेकर पीड़िता ने अभी बालको थाने में भी बालको police में शिकायत लिखाई है। बालको police से गुहार लगाई है कि उसके साथ जो है मारपीट और घरेलू हिंसा की जा रही है। लगातार शराब पीकर जो है शराब का सेवन कर उस, उसके साथ मारपीट की घटना को अंजाम दिया जा रहा है। अ, लगातार इस घटना को पीड़िता ने झेला और आज जो है अत्यधिक मार जब उससे पड़ी तो वह जो है बालको police के शरण में गई है। आइए जानते हैं क्या मामला है, कौन महिला है। अपना परिचय दीजिएगा। छोड़ दीजिए।
मैं बालको से बोल रही हूँ, मेरा नाम निक्की मिश्रा है।
कहाँ रहते हैं आप?
बालको।
ये कौन सा जगह है?
भद्रापारा, अमेरिका मंदिर के आगे मैं रहती हूँ।
तो क्या मामला है, आप बालको थाने गई थी, क्या मामला है?
मारपीट कर रहे हैं सर, दो दो तीन दो तीन बार मारा है, मैं कुछ नहीं की। चलो।
कौन कौन मारपीट?
मेरा पति मारपीट कर रहा है, पिंटू मिश्रा।
क्या नाम है उनका? अच्छा।
और तीस ये चौथा बार है सर, तो जाके ज़्यादा हो गया तो मैं काम भी करने जा रही हूँ दुकान में, तब भी मेरे को आ, आके मा, मारपीट कर रहा है। सुबह आया था, वो चावल लाए थे कपरेटी वाला, तो बोल रहा था ले जाऊँगे, तो मैं बोली मैं मैं अथी मैं दे दूँगी, तो बच्चे लोग क्या खाएँगे, बस इसीलिए मारपीट मेरे को किया है।
तो गंभीर चोटें आई हैं और क्या शराब का भी सेवन करते हैं आप वो?
शराब का सेवन करते हैं, लेकिन आज सेवन अभी सुबह नहीं किए थे, ऐसे ही मारे थे।
तो फिर अभी जो है कोई धमकी या कुछ ऐसा उनके द्वारा दिया गया है क्या?
अभी अभी भी धमकी दे के गए हैं कि बच्चे बच्चे को अपना लो और निकलो घर से, नहीं तो बहुत दो मिनट में मैं आ रही हूँ, बहुत मारूँगी, घर से निकालूँगी।
अच्छा, तो जब आपको चोट आई तो police, जब आप थाने गई तो अब चोट का मुलायजा वगैरह कहीं डॉक्टरी मुलायजा हुआ है क्या?
जी जी हंड्रेड पे ले गए थे, सुई दो दो को सुई लगा है, दवाई दिए हैं।
अच्छा, तो अभी आप क्या चाहती हैं?
इसको अंदर करवाना चाहती हूँ मैं।
हमने सुना है कि आपके जो क्या पिंटू मिश्रा नाम है आपके पति का, तो क्या उम्र होगी उनकी?
छत पैंतीस छत्तीस साल।
हमने आप मतलब कुछ ऐसा भी इल्ज़ाम लग रहा है कि उनका कहीं और भी शादी है और ऐसा कुछ, क्या है मामला?
पा, अति पाँच साल झाल झालसुगुड़ा में काम चल रहा था, तो पाँच साल से वहीं रख रहा था, तो मेरे को हम लोग को पता उतना नहीं था। और यहाँ और यहाँ हर महीना पैसा भेज रहा था, ठीक है, मैं बोली ठीक है, तो फिर यहाँ लेके अभी आठ दुर्गा पूजा समय का ना सीधा लेके यहीं आ गया है, किराए में यहाँ बा, बाहर में रख रहा है और मेरे को रोज़ आके मारपीट कर रहा है।
तो उस पत्नी से भी कोई लड़का वगैरह बच्चा है क्या?
नहीं, बच्चा नहीं है, पहले वही दूसरा दूसरा घर का बच्चा, तीन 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 बच्चा उनका भी है।
अच्छा, मतलब ऑलरेडी वो ब्याहिता महिला है जिनको ये रख रहे हैं।
हाँ, तीन बच्चे वाले हैं।
वो महिला तीन बच्चे वाली है और कहाँ से है वो?
तीन बच्चे वाले हैं। वो उड़ीसा से है।
अच्छा अच्छा, तो ये आप कैसे मतलब कह सकती हैं कि वो ऐसा किए हुए हैं? कोई सब मतलब आपको कुछ कहीं से जानकारी हुआ है क्या?
जानकारी हाँ, जानकारी हुआ है।
माने ये पुख्ता प्रमाणित हो गया है कि वो रख रहे हैं किसी को।
मेरे को। हम्म पाँच साल से रखे हैं, बाहर में रखे थे तो पता थोड़ा थोड़ा था कि कि रखे हैं बाहर में, घर द्वार मतलब नहीं आ रहे थे तो सब लोग बोल पहले शक था, अब यकीन हो गया कि घर के पास ही ला के रख दिए हैं।
क्या नाम? माने पहले शक था, अब यकीन हो गया है। अच्छा, आप देखी हैं उस महिला को?
हाँ हाँ देखिए।
उससे बात से कभी कुछ हुआ है?
नहीं नहीं बा, बात बा, हम बातचीत नहीं करती हूँ, बोलती है बातचीत करने, मैं मैं बातचीत नहीं करती हूँ।
नहीं बात नहीं। माने आपके पति बोलते हैं बात करने के लिए।
हाँ लेकिन बात नहीं करती हूँ।
क्या नाम बताया आपने?
निक्की मिश्रा।
तो यह थी पीड़िता जिनका नाम निक्की मिश्रा है, जो भद्रापारा निवासी हैं और आज घरेलू हिंसा को लेकर इनके पति के द्वारा बार बार जो है मारपीट की घटना को अंजाम दिया जा रहा था। घर आपका, मैं एक सवाल पूछना चाहूँगा, किस तरह से घर खर्च आपका चलता है? आपके पति यदि इस तरह से करते हैं तो घर किससे चलता है?
आठ महीना से बैठे हैं सर, बस इधर उधर से ऐसी चला रही हूँ सर, क्या करोगे सर, ये राशन मिल जा रहा है, चावल उसी से बच्चे लोग का तीन गो के लेके घर में बैठी हूँ।
आप भी कहीं काम करती
नहीं अभी ये दिया पाँच अति पाँच छः दिन हुआ भैया से बात की हैं तो भैया बोले ठीक है निकी मैं दुकान में काम लगा दूँगी, तो फिर दुकान में लगाए तो यदि पाँच छः दिन हुआ काम में जा रहे हैं।
तो कुल मिला के बेरोजगारी के स्थिति में दिन रात जो है शराब का भी सेवन करते रहते हैं।
हाँ शराब का चौबीस घंटा सेवन कर रहा है, घर रोज डॉक्टर घर जा रहा है, रोज आ रहा है, कल ही आया डॉक्टर।
शराब का सेवन कर करना और लगातार जो है अपनी पत्नी के साथ मारपीट करना, इन सबों से क्षुब्ध होकर, परेशान होकर आज महिला ने जो है police थाने में भी इसकी शिकायत दर्ज कराई है और police ने भी आश्वासन दिया है कि जल्द ही इस मामले में जांच कर उचित कार्रवाई की जाएगी और संभवतः मारपीट के मामले में हो सकता है कि इन जो है आरोपी पति के विरुद्ध police कार्रवाई करते हुए उन्हें गिरफ्तार भी करे। निसंदेह इस तरह के घरेलू हिंसा पर रोक लगाने बाबत शासन प्रशासन भी अनेकों कदम उठा रही है और शराब के सेवन कर इस तरह से यदि शराब का जो दुष्प्रभाव होता है उसके में घिर कर शराब का सेवन करके अगर इस तरह से घरेलू हिंसा की जाती है जो कि निंदनीय है और इस पे एफआईआर दर्ज हो गई है और एफआईआर तो दर्ज किया कर लिया गया है आज कि अभी आपने
अभी नहीं की अभी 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 नहीं किए, बोले हैं एक, एक बार बुला के मतलब बातचीत पहले कर लेते हैं, समझ जाएंगे तो ठीक है और नहीं समझेंगे तो फिर उसका कार्रवाई किया जाएगा।
अच्छा। माने अभी एफआईआर नहीं हुआ, सूचना लिया गया है, बालको police सूचना ली है और आ, इस पे आ, पहले समझाइश देगी।
एफ नहीं बार बार मारने का धमकी दे रहे हैं ना, इसीलिए सूचना।
यदि समझाइश में वह नहीं मानते हैं तो हो सकता है कि इस पर जो है दंडनीय कार्रवाई भी police जो है वह कदम उठाए, सख्त कदम उठाए। कैमरा सहयोगी पुरुषोत्तम साहू के साथ मैं प्रधान संपादक Mukesh Bharti.